आज हम बनाएंगे आलू परवल की मसाले वाली सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में उतना ही टेस्टी है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए आलू parwal ki sabji बनाते हैं। आलू parwal ki sabji बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 300 ग्राम परवल लिए हैं और ये छोटे साइज़ का परवल है, तो इसे हम अच्छे से धो लिए हैं। सबसे पहले हम परवल को थोड़ा सा छील लेंगे। तो इसे हमें पीलर से नहीं छीलना है, इसे चाकू से ही छीलेंगे। तो सबसे पहले दोनों साइड से इसे हम काट करके निकाल लेंगे और इस तरीके से इसे हम एक चाकू से छील लेंगे। इस तरीके से छीलने से परवल जो है वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है, तो सब्ज़ी इसका बहुत ही टेस्टी बनता है। तो सारे परवल को हम इसी तरीके से छील करके ले लेंगे। सारे परवल को हमने छील लिए हैं। अब हमें परवल को काटना है, तो एक परवल में दो भाग हमें करना है। इस तरीके से हमें एक परवल में दो भाग कर लेंगे। अगर बड़ा परवल हो तो चार भाग करेंगे। तो इस तरीके से हम दो भाग करके और सारे परवल को इसी तरह से काट करके ले लेंगे। दो टमाटर लिए हैं, आठ से दस लहसुन लिए हैं, एक इंच Adrak लिए हैं। इसे हमें ग्राइंड करना है, तो सबसे पहले हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। एक कढ़ाई को गरम करेंगे और इसमें हम तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लेंगे। आप चाहे तो कोई सा भी तेल ले सकते हैं। तो हमें आलू को फ्राई करना है। चार आलू को हम इस प्रकार से काट करके लिए हैं और इसे हम फ्राई कर लेंगे। आलू को फ्राई करने से आलू थोड़ा क्रिस्पी हो जाता है, तो सब्ज़ी इसका बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आलू को हम दो से तीन मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। आलू को फ्राई करते हुए तीन मिनट हो गया है और ये आप देख सकते हैं आलू जो है अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आलू को हमने प्लेट में निकाल लिया है। इसी तेल में अब हम परवल को भी फ्राई कर लेंगे। परवल को भी दो से तीन मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। परवल को फ्राई कर लेने से परवल भी थोड़ा क्रिस्पी हो जाता है, तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। परवल को फ्राई करते हुए तीन मिनट हो गया है और ये आप देख सकते हैं परवल भी अच्छे से फ्राई हो गया है। परवल को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। आलू परवल को हमने अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। कढ़ाई में तेल बचा हुआ है, तो इसी कढ़ाई में हमें सब्ज़ी बनाना है। एक चम्मच और हम तेल डालेंगे कढ़ाई में।
कुछ खड़े मसाले लेंगे। एक छोटा चम्मच जीरा लिए हैं, दो छोटी इलायची लिए हैं, चार से पाँच लौंग, आठ से दस काली मिर्च, दो Lal mirch लिए हैं, एक तेज़ पत्ता, एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची। सबसे पहले हम जीरा को डालेंगे। जीरा को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम खड़े मसाले डालेंगे। मसाले को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। दो बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक इसे पका लेंगे। प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, लेकिन अभी इसे हमें और पकाना है। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच Dhaniya powder, एक छोटा चम्मच Jeera powder डालेंगे, एक छोटा चम्मच Lal mirch powder डालेंगे, आधा छोटा चम्मच Haldi पाउडर। मसाले को हम अच्छे से मिला लेंगे। मसाले को हमें लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक भूनना है ताकि मसाले जो है अच्छे से भून जाए। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले नीचे से जले ना। दो टमाटर, Adrak लहसुन का हमने पेस्ट बना लिया है। तो अब हम टमाटर को डालेंगे और मसाले के साथ टमाटर को अच्छे से मिला लेंगे। टमाटर डालने के बाद तीन से चार मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे मसाले को और हम पकाएंगे। ग्राइंड किया हुआ टमाटर का ये पानी है तो इसे वेस्ट नहीं करेंगे, इसको भी मसाले में डाल लेंगे। मसाले को हम अच्छे से पकाएंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक को हम मसाले के साथ अच्छे से मिला लेंगे। मसाले को भूनते हुए चार मिनट हो गया है। मसाले जो है अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें आलू परवल डालेंगे। तो यहाँ पर हम आलू परवल को मसाले में डाल देते हैं। आलू परवल को मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। आलू parwal ki sabji बहुत ही लाजवाब बनेगी। जो भी आलू परवल का सब्ज़ी नहीं खाता हो तो इस वीडियो को ज़रूर देखें और इस तरीके से ज़रूर बनाएं तो आलू parwal ki sabji बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब हम सब्ज़ी में पानी डालेंगे। दो गिलास यहाँ पर मैंने पानी डाल दिए हैं। पानी डालने के बाद सब्ज़ी को हम अच्छे से मिला लेंगे। ग्रेवी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, गाढ़ा या पतला जितना भी रखना हो। तो सब्ज़ी को हमने अच्छे से मिला लिए हैं। आधा छोटा चम्मच Garam Masala डालेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे। सब्जी में अच्छे से मिला लेंगे।
अब हम सब्जी को ढक करके और सात से आठ मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे सब्जी को पकाएंगे। आठ मिनट होने के बाद सब्जी को खोल करके देखेंगे और ये आप देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब आलू parwal ki sabji बनी है। एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। अब हम गैस को बंद कर देंगे और सब्जी को एक सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ।